हेलो फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हो आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब अच्छे होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह हम सब भी बहुत अच्छे हैं। Welcome back to my YouTube channel. आज मैं आपको दिखा रही हूँ टमाटर वाले भैया। <laughs> यहाँ मैं मार्केट में आई हुई थी, टमाटर वगैरह, मतलब टमाटर तो नहीं, खैर स्पेशली टमाटर लेने कौन जाएगा, सब्ज़ी लेने आई थी बहुत टाइम बाद, मतलब एक साल पहले आई होंगी मैं और अब आई थी। मैं मैं ना अकेले जल्दी से यार निकलती नहीं हूँ बाहर, मन नहीं करता मेरा अकेला कहीं भी जाने का। तो यहाँ पे सारे सब्ज़ी वाले खड़े थे, पता नहीं और सारी क्लिप्स कहाँ चली गई, मैंने इतना सारा शूट किया था, मिला ही नहीं मेरे को, शायद कुछ हुआ होगा, पता नहीं क्या हुआ था। अब बाज़ार आई हूँ तो यार बिना ये चाट पकौड़े खाए घर वापसी कैसे जा सकती थी। यहाँ पे गोलगप्पे वाले भैया इतने टेस्टी गोलगप्पे रहते हैं ना इनके, वो सूजी वूजी वाले तो खा लेती हूँ, लेकिन मतलब ये इनका जो टेस्ट है ना मज़े का होता है बिल्कुल। तो यहाँ पे ना मैंने उन भैया को बोला, भैया जो मसाला भरोगे ना उसमें प्याज ज़रूर डाल देना, तो वो प्याज काट रहे थे। मैंने कहा मेरे को ज़्यादा ज़्यादा प्याज चाहिए, तो कह रहे चलो ठीक है मैडम दो मिनट रुक जाओ, मैं आपके लिए प्याज कट कर देता हूँ फिर खिलाऊँगा। मैंने कहा ठीक है। तो अच्छे से मसाले में प्याज व्याज मिला कर फिर इन्होंने जो मुझे गोलगप्पे दिए, मज़ा आ गया खाकर। सामान लेकर फटाफट फटाफट घर जा रही थी क्योंकि मुझे लेट हो रहा था, मुझे थोड़ा सा काम भी था। यहाँ मेरे हाथों में सब्जियाँ, अरे हाय इतनी हालत ख़राब। मैंने रियाज़ को बुलाया था कि आ जाओ, फ़ोन करा, फिर वो कहने लगे अभी मेरे पास बाइक नहीं है, भाई लेके गए हुए हैं, ऐसे ही चली जा घर पे। मैंने कहा ठीक है। उन्होंने रिक्शा से कहा था, मैंने कहा जाओ ना रिक्शा से कौन जाएगा, मैं पैदल पैदल चली जाऊँगी। यहाँ घर आके देखा ना मेरी उंगलियों के ना नक्शे बिगड़ गए थे। <laughs> देख रहे हो कैसी आड़ी टेढ़ी सी उंगली हो गई मेरी, पन्नियाँ ना उंगलियों में घुस रही थी गंदी तरीके से, बहुत बुरा हाल हो गया था मेरी उंगली में। आते आते फिर यहाँ पे देव डेयरी है, हमारे यहाँ की फेमस चाउमीन जो बनाते हैं भैया। फिर मैंने कहा चलो जी लगे हाथों चाउमीन भी ले लेते हैं, आज खाएंगे इसको भी घर जाके। तो यहाँ पे दिखा रही थी मैं, ये टमाटर लाई थी, आलू बहुत बड़े बड़े आलू थे, और ये धनिया, पाँच रुपये का धनिया बहुत था, मैंने कहा ख़राब हो जाना है ये, इसलिए थोड़ा सा ही लाई थी कि दो दो बार सब्ज़ी में डल जाएगा बस बहुत है। ये घिया अभी तक नहीं बनाया मैंने घिया, ये इतना सा घिया लेकर आई थी। ये दूध घिया छोटा ही सा ही लाई थी, मैं सोच रही थी घिए का ना रायता बनाऊंगी, इनको तो खाना नहीं होता, अपने लिए ही लाई थी। यहाँ पे पालक, पालक भी यार लेते हुए शर्म आ रही थी, आधा किलो लेती तो ज़्यादा हो जाता, एक पाव लेती तो कम हो जाता। अब मैं उन भैया को क्या बोलूँ कि कितना चाहिए मुझे। <laughs> यहाँ ये अरबी के पत्ते रखे थे, अरबी के पत्ते भी लेकर आई थी। मेरी सास अम्मी ने जिक्र करा था जब से मेरा इतना मन हुआ अरबी के पत्ते खाने का, अरबी के पत्तों की सब्ज़ी खाने का। यहाँ नोनू जी अपनी दादी के घर पे आराम फरमा रहे हैं, खेल खेल के मेरा बिट्टू थक जाता है तो वहीं पे सुला दिया था फिर उसको।
मेरे को तो अकेले बाज़ार जाने नहीं देता। तो जब ये यहाँ होता है ना, बाहर के सारे काम मैं तभी निपटाती हूँ। यहाँ इसकी फुप्पो इसको छेड़ रही थी, <laughs> लेकिन मजाल है जो इसको कोई उठा दे सोते टाइम। उसी के बाद ना आंटी आ गई थी। मैंने कहा, अल्लाह तेरा शुक्र है आंटी आप आ गई आज तो जल्दी से बस अरबी के पत्ते की सब्ज़ी बनाकर खिलाओ मेरे को। तो यहाँ पे उन्होंने बेसन ले लिया था। बेसन को ना, बेसन में ये सारा सूखे मसाले, लहसुन, नहीं नहीं नहीं, सॉरी सॉरी सॉरी, धनिया पाउडर, लाल मिर्च, गरम मसाला, नमक और हल्दी। हाँ जी, ये सारे मसाले उन्होंने ले लिए थे, इसको मिला रही थी और पानी डाल के ना इसका बैटर सा बनाना, जैसे हम लोग पकौड़े बनाते हैं ना, इस तरीके से बैटर बनाना है इसका। बैटर तैयार होने के बाद फिर ये अरबी के पत्तों पे ना एक एक करके बिछा बिछा के उसके ऊपर बेसन लपेट लपेट के उसको गोल गोल करके रोल कर देंगे। बाद में हमें उसको कुछ और करना है, इसीलिए यहाँ पे आंटी कर रही थी। जब ये सारा ऐसे हो जाएगा ना तो फिर इसको ना ऐसे शेप देना है, रोल करना है इसको अच्छे से दबा दबा के। यहाँ पे आंटी रोल कर रही थी आराम आराम से। मैं होती तो शायद पता नहीं क्या ही करती <laughs> क्योंकि यार अजीब सा लग रहा था मुझे। मैंने कभी बनाए नहीं थे, फर्स्ट टाइम ही बना रही हूँ, लेकिन बहुत मज़े के बने थे। मैं तो फर्स्ट टाइम बना रही थी, लेकिन हमारी आंटी तो बनाती ही रहती हैं, तो उनको तो बहुत अच्छा एक्सपीरियंस है इस चीज़ का। यहाँ पे वो दूसरे की तैयारी कर रही थी। यहाँ साइड में बैठे मैं, मैंने कहा आप इतने ये काम कर रहे हो, मैं जो मसाला का काम है वो निपटा लेती हूँ। तो प्याज डाल ली थी मिक्सर में, जार में, और एक टमाटर था मेरे पास। तो यहाँ पे बनने तो दो थे, पता नहीं लेकिन तीन बन गए, क्योंकि एक पत्ते के अंदर ना एक और पत्ता एक्स्ट्रा था। यहाँ पे चाय बन रही थी।
एक साइड मसाला भुनने की मैं तैयारियाँ कर रही थी और दूसरी साइड मैंने भगोना ले लिया था, उसके नीचे पानी, उसके ऊपर छन्नी। इसको स्टीम करना था, इसीलिए कुछ और तो था नहीं स्टीमर स्टीमर तो यार जुगाड़ जुगाड़ तो करना पड़ेगा क्योंकि अपना तो इंडिया चलता है जुगाड़ पे। <laughs> हाँ जी तो हम इंडियंस लोग जुगाड़ तो करते हैं ना, कुछ ना कुछ सोचते हैं कि ऐसे नहीं तो ऐसे हो जाएगा, ऐसे नहीं तो ऐसे हो जाएगा। तो बस यहाँ पे इनको रख दिया, अच्छे से सेट कर दिया था और फिर मैं ढक्कन लगा दूँगी ताकि अच्छे से स्टीम हो जाए। गैस मेरी फुल थी, पानी अच्छे से बॉयल हो रहा था, इधर चाय भी मेरी तैयार होने वाली थी। यहाँ मसाला बनाने की तैयारी हो रही थी तो नॉर्मल से अपने सरसों का तेल गरम कर लिया, उसमें सारे खड़े गरम मसाले डाल दिए, जितने भी होते हैं, जितने भी होते हैं भाई सब डाल दो, कुछ मत छोड़ना गरम मसालों में <laughs> क्योंकि सारा टेस्ट तो गरम मसाले का होता है। यहाँ पे जो लहसुन, सॉरी लहसुन नहीं था इसमें, प्याज और टमाटर थी, क्योंकि लहसुन अदरक का पेस्ट तो मैं अलग पीस के रखती हूँ तो मुझे पीसने की ज़रूरत ही नहीं पड़ती। तो पहले मैंने जो प्याज और टमाटर पेस्ट बनाया था वो डाल दिया था। उसके बाद जितनी मुझे लहसुन अदरक की ज़रूरत थी उतना डाला। यहाँ पे थोड़ा सा हल्दी पाउडर, बहुत सारा लाल मिर्च पाउडर <laughs> और मतलब थोड़ा सा ज़्यादा धनिया पाउडर, मतलब तीनों की क्वांटिटी अलग अलग है। हल्दी थोड़ी सी, लाल मिर्च उससे ज़्यादा और फिर धनिया पाउडर थोड़ा उससे ज़्यादा। यहाँ पे डाल दिया नमक। आप हमेशा देखते होगे ना ये नमक कैसे डालती है ढक्कन से। <laughs> यार पता नहीं क्या, बस ये लगता है जल्दी जल्दी बना लूँ, क्या चम्मच ढूंढूँ जा जाके मैं। तो यहाँ पे अच्छा सा मसाला भुन चुका था, बहुत बढ़िया बढ़िया वाला मसाला भुन रहा था। पानी डाल डाल के बार बार मैं उसको भून रही थी ताकि नीचे जले भी ना। यहाँ पे अच्छे से स्टीम हो चुके थे मेरे अरबी के पत्ते। और यहाँ मैं निकाल रही थी, ये देखो इसकी क्या हाल हो रही थी <laughs> टूट रहा था। उनका कोई नहीं यार, पेट में जाके ना सब टूटे और जुड़े सब हो जाएंगे। बस फ़िलहाल खाना बनाना है, जल्दी से बन जाए, बहुत गर्मी थी। यहाँ आंटी को मैंने काम पे फिर से लगा दिया था, मैंने कहा पंखे में इसको ठंडा कर दो। तो ये बना रही थी यहाँ पे आंटी ना, तल रही थी। इसको तलने से ना बहुत अच्छा सा टेस्ट आता है। इसी को अरबी के पत्तों के पकौड़े कहते हैं। अगर ऐसी किसी को खाने हैं तो ऐसे भी खा लो, और सब्ज़ी बनानी है तो नॉर्मल सा जैसे मसाला मैंने भुना है उस मसाले को भून कर और ये पकौड़े शकौड़े डाल दो। यहाँ पे पलट रही थी, एक साइड से सिक चुके थे, दूसरी साइड से सेकना था इनको। बहुत हेल्प करती हैं यार, आ जाती है ना तो बस आंटी मेरे साथ ये वाला काम करा दो। और माशाल्लाह इतनी अच्छी है, इतनी अच्छी है, कभी किसी चीज़ के लिए मना नहीं करती, कभी भी। मेरी मम्मी की सबसे बड़ी वाली सिस्टर है। अब नानी के बाद तो भाई माँ यही यही हैं। फिर यहाँ रोटियाँ भी तैयार हो रही थी और इधर मसाला भुन रहा था।
जितना मुझे ग्रेवी चाहिए ना, उतना उसमें मैं पानी डाल रही हूँ। ना ज़्यादा पतला करना है, ना ज़्यादा गाढ़ा। लेकिन ना ये चीज़ है यार मतलब ये ना ठंडे होने के बाद ना बेसन पानी पीता है शायद। ग्रेवी ना गाढ़ी सी हो जाती है। इधर सब्ज़ी हो गई थी बिल्कुल एकदम एकदम रेडी। खाना बनने के बाद ही नोनू आ गया था घर पर। मैंने कहा, यार शुक्र है ये आया है ना तो मेरा खाना बन चुका है, नहीं तो ये आ जाता है ना, फिर यार खाना बनाने में बहुत दिक्कत होती है। रोटी बनाती हूँ तो इसको बेलन चाहिए होता है, आटा चाहिए होता है, सब्ज़ी बना रही हूँ तो इसको चम्मच चाहिए होता है या लाइटर चाहिए होता है। मतलब वही ना, जैसे सब परेशान करते हैं ना, सेम वैसे ही ये मुझे परेशान करता है। तो आते आते अपने साथ आइसक्रीम लेकर आया था। बिना चीज़ लिए तो ये ऊपर आता ही नहीं है, चाहे किसी के साथ भी जाए, मेरे मम्मी पापा हों, रियाज़ के घर से कोई हो या ख़ुद रियाज़ हो या मैं हूँ, इसको चीज़ तो चाहिए चाहिए। जब हमारे महाराज जी ऊपर आते हैं, यहाँ अपनी दवाई दिखा रहा था कि मम्मा ये फ़िनिश हो गई, प्लेट मांग रहा था कि मम्मा प्लेट दो। मैंने कहा अच्छा ठीक है, प्लेट में रख के आराम से खाना। तो मुझे कह रहा था मम्मा ये तो ठंडी है। मैंने कहा तो बाबा आइसक्रीम गर्म कौन सी होती है, आइसक्रीम तो ठंडी ही होती है। धीरे धीरे नखरे कर कर के मम्मा मेरे हाथ गंदे हो गए, मम्मा ये हो गया। मैंने कहा बेटा यार खा लो प्लीज़, अभी क्योंकि गर्मी इतनी ज़्यादा हो रही थी, दिमाग ख़राब हो गया यार किचन के सामने खड़े होकर। तो वीडियो का एंड कर देती हूँ मैं यहीं पे। वीडियो अच्छी लग रही हो तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब कर देना। दुआओं में हमेशा याद रखना, अपना ख्याल रखना। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।